नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र तंत्र यंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। हनुमान जी को प्रसन्न करके आप अपनी जिंदगी के विभिन्न तरह की समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। तो हम चर्चा करेंगे कि रामनवमी के इस खास मौके पर क्या आप खास अचूक उपाय करके भगवान हनुमान को प्रसन्न करके आप अपनी ज़िंदगी की सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। हम ये भी चर्चा करेंगे कि रामनवमी पर कैसे आप भगवान राम की पूजा करेंगे, क्या विधि है भगवान हनुमान की पूजा का भी। इसके साथ साथ हम ये भी चर्चा करेंगे कि किस मंत्र की जाप करने से आप किन समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं कि आखिर क्यों मनाते हैं रामनवमी। अधर्म के नाश के लिए भगवान विष्णु अयोध्या में राम के रूप में जन्म लिया था। अयोध्या के राजा दशरथ और माता कौशल्या के सबसे बड़े पुत्र राम का जन्म चैत्र माह के शुक्ल पक्ष में नौवें दिन हुआ था, इसलिए इस दिन को रामनवमी के नाम से जाना जाता है। रामनवमी के दिन ही चैत्र नवरात्र की समाप्ति भी हो जाती है। रामनवमी के शुभ तिथि को भक्त लोग पवित्र नदियों में स्नान करके पुण्य के भागीदार होते हैं। अब हम बात करते हैं कि रामनवमी की क्या है खास पूजा विधि, किस तरह से इस दिन आप भगवान राम को प्रसन्न कर सकते हैं। घर के मंदिर में राम दरबार की तस्वीर या मूर्ति की स्थापना करें, उसमें गंगा जल छिड़के, तस्वीर या मूर्ति के सामने घी का दीपक जला करके रखें। भगवान राम को खीर, फल, तुलसी दल और अन्न प्रसाद चढ़ाएं, लेकिन तुलसी दल चढ़ाना आप न भूलें। इसके बाद धूप धूप बत्ती से उनका पूजन अवश्य करें। इसके बाद आप रामायण, राम रक्षा स्तोत्र की पाठ भी कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि रामनवमी के दिन कौन से खास मंत्र जप करके आप कौन सी समस्याओं से आपको समाधान मिल सकता है। देखिए, रामनवमी के दिन आपको कम से कम दो मंत्रों की यथाशक्ति जप करना है। पहला मंत्र है श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। इसके साथ साथ आप चाहें तो ओम राम रामाय नमः, ओम राम रामाय नमः इस मंत्र का भी यथाशक्ति जप करें। निश्चित रूप से भगवान राम आप पर प्रसन्न होंगे, आपकी सारी समस्याओं का समाधान आपको मिल जाएगा। इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन की बाधाएं दूर हो तो उसके लिए एक खास मंत्र है। इस मंत्र का कम से कम आपको एक से आठ बार जप करना है। मंत्र है ओम राम भद्राय नमः, ओम राम भद्राय नमः। इसके साथ साथ अगर आप आर्थिक समस्याओं से मुक्ति चाहते हैं, अगर आपकी ज़िंदगी में आर्थिक समस्याएं हैं, पैसे नहीं हैं, तो इसके लिए इस दिन एक खास मंत्र की जाप करके इन समस्याओं से आप छुटकारा पा सकते हैं। मंत्र है ओम नमो भगवते रामचंद्राय, ओम नमो भगवते रामचंद्राय।
इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में मान सम्मान की प्राप्ति हो, मान सम्मान में वृद्धि हो, तो इसके लिए भी एक खास मंत्र है। मंत्र है ओम जानकी वल्लभाय स्वाहा, ओम जानकी वल्लभाय स्वाहा। इस मंत्र का जाप करके आप निश्चित रूप से अपने मान और सम्मान में वृद्धि कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि सबसे जो महत्वपूर्ण बात है, हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए किस तरह से आपको पूजा करना है और रामनवमी पर आपको क्या खास करना है। देखिए, हनुमान जी भक्त शिरोमणि है और भगवान राम की पूजा से जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। इसलिए हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए सबसे पहले भगवान राम की पूजा करनी चाहिए। बिना भगवान राम की पूजा किए बिना आप हनुमान जी की पूजा करेंगे तो पूजा आपकी सफल नहीं होगी। तो हनुमान जी की पूजा करने से पहले भगवान राम के कुछ मंत्रों की आप जाप कर लें। जैसे मंत्र है श्री राम जय राम जय जय राम, या दूसरा मंत्र है ओम राम रामाय नमः, या नहीं तो कम से कम आप नौ बार राम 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 ये भी कह देंगे तो निश्चित रूप से आपकी पूजा सफल होगी। तो भगवान हनुमान की पूजा करने से निश्चित रूप से आपको सबसे पहले भगवान राम की पूजा करना ही करना है। अब हम आपको चर्चा करते हैं कि हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए या हनुमान जी की क्या है खास पूजा विधि। तो इसमें क्या करना है, सबसे पहले आपको तिल या घी का दीपक जलाएं, पहले भगवान राम की पूजा करें। इसके बाद आप सुंदरकांड, हनुमान चालीसा, बजरंग बाण, हनुमाष्टक की भी पाठ कर सकते हैं। हनुमान जी के मंत्र भी जप कर सकते हैं। मंत्र है ओम हंग हनुमते नमः, या दूसरा मंत्र है ओम श्री हनुमते नमः। इसका तीसरा मंत्र भी है ओम राम दूताय नमः, ओम नमो भगवते आंजनाय महाबलाय स्वाहा। इन मंत्रों में से कोई भी एक मंत्र का आप यथाशक्ति जप करें। इसके साथ साथ आप सुंदरकांड, हनुमान चालीसा, बजरंग बाण और चाहे तो हनुमाष्टक का भी आप पाठ कर सकते हैं। तो ये बहुत आवश्यक है कि हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए सबसे पहले भगवान राम की पूजा करना आवश्यक है। बिना भगवान राम की पूजा किए बिना आपकी पूजा, हनुमान जी की पूजा सफल नहीं होगी। आज के लिए बस इतना ही। मैंने आज आपको बताया कि कैसे आप हनुमान जी को प्रसन्न कर सकते हैं, कैसे राम जी की पूजा कर सकते हैं और रामनवमी के खास दिन पर क्या खास मंत्र की जाप करके अपनी ज़िंदगी की समस्याओं का समाधान भी पा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी भगवान हनुमान की पूजा विधि को समझ सके और इन उनके ज़िंदगी में जो समस्याएं हैं उनका भी समाधान पा सके। आज के लिए बस इतना ही। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।